डियर फ्रेंट्स आज मापको बताने वाला हूं कि कौन सी अगर नीट एस्प्रेंस की त्यारी करें तो कौन सी वुक उनके लिए अच्छी होती है तो लेट्स स्टार्ट बायो की सबसे बेस्ट एंशियाइटी उससे बेस्ट तो कोई बुक होती नहीं है क्योंकि मैंने प्रदिया तो उसमें 99% कोशन एंशियाइटी से आते हैं तो बायो की सिर्फ एंशियाइटी ही पढ़ो सिरफ शिरफ एंशियाइटी उसकी अलावा कुछ भी नहीं टीचर्स पढ़ाते ही वार उनको ध्यान से पढ़ो और उसके बाद एंशियाइटी कम से कम दस बारा वार यह आपको बहुत ज्यादा एल्प परेगी नीट अगले नीट के पेपर में प्लीज एंशियाइटी ही पढ़े यह बुक बहुत इच्छी होती है और केमेस्ट्री ही एंशियाइटी ही क्रोंकि देखा जाता है कि बहुत बहुत बड़े इंस्टउट्बियों के लेकिन वह ँर्ण का लेवल बहुत आई होता है और इसमें您 in chemistry का लेवल इतना है नहीं होता है जितनी वह बताते हैं इसमें एंशियाइटी में बिल्कुल पेपर के साथ से होता है इस से बाहर कुछ भी नहीं आता चाहिए कोई प्लस वन प्लस टू दोनों की एंशियाइटी पढ़े आप इसमें से कुछन आते चाहिए आप ने का पेपर उठागे दे सकते हैं इस पर 2021 का 90% 90 से 95% कुछन किसी में से आते हैं कुछ एक आदा कुछन बाहर से आ आई भी लेवल सभी इसी एंशियाइटी में से आते हैं और फिजिक्स फिजिस की आप एंशियाइटी पढ़ना चाहो तो पढ़ लो लेकिन आपको एक बार एच्छी वर्मा जैसे बुक को बड़ी बड़ी बुक्स एक बार तो उठाने पड़े हैं क्योंकि आपको बहुत स्टेटिव बुक्स उठाएं जैसे एच्छी वर्मा हो गया और जो आपको पसंदा है वो और कुछ बुक्स हैं जैसे आप नरेंदर अवस्ती ये बुक्स होती आयाइटी इनके लिए तो प्ली इनसे केमेस्ट्री ना करें कोई नीट बेस हैं उनीक से करें उनीसे आपका फाइदा हुगा और कुछ बढ़ जैसे उठा लेते हैवी बुक्स की ट्रुमेंस की हम इसे त्यारी करेंगे अब एंशेयर्टी को छोड़ते हैं एंशेयर्टी को बिल्कुल नहीं छोड़ना है कुछ एंशेयर्टी के कोशन बेस बुक्स आती हैं आप वह उठाए उनको प